चुनावों के नजदीक आते ही सभी राजनीतिक दल सक्रिय हो गए हैं और आरोप प्रत्यारोप, घोषणाएँ और वायदों का दौर आरंभ हो चुका है। इसी सिलसिले में सोलन में सांसद वीरेंद्र कश्यप ने सोलन शहरवासियों की नब्ज को टटोला और कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेस नेताओं और कांग्रेस सरकार की वजह से सोलन शहर का विकास नहीं हुआ है। सोलन वासियों ने नगर निगम बनाने के लिए मुहिम चलाई, लेकिन वह कांग्रेस नेताओं के नकारात्मक रवैये के कारण सिरे नहीं चढ़ पाए। लेकिन भाजपा सरकार ने इस मांग को अपनी प्राथमिकता में रखा है और जल्द ही इसे पूरा किया जाएगा। वीरेंद्र कश्यप ने कहा कि धर्मशाला से पहले सोलन को नगर निगम बनाना चाहिए था, लेकिन कांग्रेस सरकार और स्थानीय विधायक ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया, जिसकी वजह से आज तक सोलन नगर निगम नहीं बन पाया है। लेकिन भाजपा जल्द ही सोलन वासियों की ये मांग पूरी करेगी और जल्द ही वह मुख्यमंत्री से मिलकर इस मांग को दमदार ढंग से उठाकर इसे पूरा करने की कोशिश करवाएगी। उन्होंने कहा कि अगर सोलन नगर निगम बनता है तो सोलन के विकास में करोड़ों रुपए की राशि प्राप्त होगी, जिससे सोलन का कायाकल्प भी बदल जाएगा। आपको बता दें कि पिछले काफी वर्षों से नगर निगम संघर्ष समिति में सैकड़ों सदस्य सोलन को नगर निगम की मांग उठा रहे हैं, लेकिन आज तक सोलन को नगर निगम बनाने की प्रक्रिया भी आरंभ नहीं हुई है और सोलन को नगर निगम बनाने की मुहिम राजनीति की भेंट चढ़ गई है। लेकिन अब भाजपा नेता इसे प्रमुखता से उठा रहे हैं और मुख्यमंत्री ने भी सोलन को धर्मशाला बनाने के लिए हामी भर दी है, जिससे सोलन वासियों के दिलों में जगह जरूर बनी है, लेकिन इसका फायदा मिलता है या नहीं ये आने वाला वक्त ही बताएगा।
हाँ इसमें कोई संदेह नहीं कि हमारी सोलन जिस तरह से आगे बढ़ रहा है, यहाँ पर काफ़ी बाहर के लोग भी आ रहे हैं और यहाँ पर जिस तरह से एक्सपेंशन हुआ है, म्यूनसिपल कमेटी की जगह अगर यहाँ पर कारपोरेशन बनती है तो डेफिनेटली यहाँ के विकास में पैसे का जो है वो आ, आने का ज़्यादा और स्कीमें बहुत आएंगी। इस वजह से हमारा ये प्रयास रहेगा कि सोलन जो है वो निगम बने और इसमें सरकार का जो अभी माननीय श्री जयराम ठाकुर जी के नेतृत्व में बनी है, उनका भी काफ़ी पॉजिटिव है कि सोलन का हम आने वाले दिनों में अवश्य ही निगम जो है वो बनाएंगे। और मेरा व्यक्तिगत भी यही विचार है कि सोलन को बनाना चाहिए। कांग्रेस के समय में सोलन को जो है वो दरकिनार रखा गया, परंतु हमें जैसे मालूम है कि उन्होंने धर्मशाला जो जहाँ की पॉपुलेशन सोलन से कहीं कम है, वहाँ का भी निगम बना दिया, परंतु सोलन को जो है वो नहीं बनाया। ये उस वक्त के जो करता धरता यहाँ के रहे हैं उनकी भी कमजोरी रही होगी और सरकार ने भी सोलन की तरफ जो है वो ध्यान नहीं दिया। तो अवश्य ही हम इसको आने वाले दिनों में टेकअप करने वाले हैं।